अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए Chicken Manchurian बना रही हूँ और इसको झटपट से बनाने जा रही हूँ। तो चलें हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक प्यारा सा बोल ले लिया और इस बोल के अंदर मैंने 400 ग्राम्स बोनलेस चिकन लिया है, जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट किया है। और इसके साथ ही इसके अंदर मैंने हाफ टी स्पून सॉल्ट का ऐड कर दिया और सॉल्ट के साथ ही इसके अंदर मैंने डाला है वन टीस्पून शुगर। और यहाँ पर मेरे पास दो एग वाइट्स हैं, ये डाल दी और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद मैंने लिए हैं तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर के और अब इसको भी डाल दिया और इसको भी मिक्स कर लूँगी, क्योंकि अगर मैं कॉर्नफ्लावर पहले ही डाल देती तो उसके लम्प्स बन जाते, तो इसलिए मैंने कॉर्नफ्लावर बाद में ऐड किया है। और अब इसको अच्छे से मिक्स करके मुझे इस चिकन को 20 मिनट्स के लिए मैरिनेट कर देना है। और 20 मिनट्स के बाद मैंने फ्लेम ऑन किया और ये वोक ऊपर रख दिया है चूल्हे पर और इस वोक में मैंने दो कप ऑयल के ऐड किए हैं। और ऑयल के गर्म हो जाने के बाद मैंने ये मैरिनेटेड चिकन इस ऑयल के अंदर डाला है, क्योंकि मुझे इस चिकन को फ्राई करना है। तो मैंने ये चिकन इस ऑयल के अंदर डाल दिया और सारा चिकन डालने के बाद मैंने एक दो सेकंड के बाद इसमें चम्मच चला दिया है ताकि ये चिकन के पीसेस एक दूसरे के साथ चिपक ना जाएं। अच्छे से चम्मच चला दिया और जब इसका बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है चिकन के ऊपर, लाइट गोल्डन ब्राउन सा, तो अब मुझे इसको निकाल लेना है इस ऑयल के अंदर से। तो मैं इसको एक स्ट्रेनर में निकालूंगी। स्ट्रेनर में निकालने का मकसद ये है कि सारा एक्सेसिव ऑयल जो है वो ड्रेन आउट हो जाए। तो मैंने स्ट्रेनर में निकाल के नीचे ये एक प्लेट रख दी है ताकि सारा ऑयल यहाँ पर इसके अंदर इकट्ठा हो। अब उसी सेम वोक में मैंने तीन टेबलस्पून ऑयल के लिए और दो टेबलस्पून गार्लिक के, जिसको मैंने बहुत ही फाइनली चॉप किया है, वो डाल दिया और इसको इस ऑयल के अंदर फ्राई किया है। इसका अरोमा बहुत ही अच्छा है और जब ये हल्का सा कलर चेंज करने लगेगा तो इसके अंदर मैंने फोर टेबलस्पून वाटर के ऐड कर दिए और इसको एक दो दफ़ा चम्मच चला के ज़रा हिला लिया, अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो यहाँ पर मैंने टमाटो केचप ली है, 225 ग्राम्स है ये ये तकरीबन एक कप और फोर टेबल स्पून बनेगी।
अच्छा, ये सारी टमाटो केचप ऐड कर दी और मिक्स कर दी है गार्लिक के साथ। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर मैंने ये चीनी के दो टेबलस्पून डाल दिए हैं, क्योंकि मंचूरियन आपको पता है थोड़ा ज़रा स्वीट टेस्ट में होता है। तो शुगर डालने के बाद इसके अंदर अब मैं ये चिकन क्यूब, एक अदद चिकन क्यूब डाल दूंगी। अगर आप चिकन पाउडर डालना चाहें तो वो भी एक चम्मच डाल सकते हैं। और हाफ टी स्पून अगेन इसके अंदर सॉल्ट का जाएगा। सॉल्ट अपने टेस्ट के टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छा, चिली सॉस के मैंने तीन टेबलस्पून ऐड किए हैं और ये वाइट विनेगर है, इसकी भी तीन तीन टेबलस्पून डाल दिए। अच्छे से मिक्स कर लिया इस ग्रेवी को और उसके बाद मैंने ये जो फ्राइड चिकन है इसको ऐड कर दिया है इस ग्रेवी में। साथ ही साथ ये एक दो ग्रीन चिलीज़ हैं जिनको फाइनली चॉप किया है, ये भी डाल दी और अच्छे से मिक्स कर लिया। अब ये जब तक यहाँ पर कुक हो रहा है तो मैंने यहाँ पर आधा कप पानी का लिया है और उसमें मैंने एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर का डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद इस स्लरी को मुझे ये जो Chicken Manchurian यहाँ पर कुक हो रहा है इसमें ऐड कर देना है। तो मैं इसको थोड़ा थोड़ा करके डाल दूँगी ताकि ये ग्रेवी जो है ये थोड़ी सी थिक हो जाए। यहाँ पे इसका कलर थोड़ा बदलेगा, लेकिन जब ये पकता रहेगा तो इस पर बहुत ही अच्छी सी एक शाइन आ जाएगी और ये तैयार हो जाएगा। तो चलें, अब इसको मैंने ये डिश आउट किया है और ये मज़ेदार सा Chicken Manchurian रेडी हो गया है। इसकी खुशबू, इसका कलर, इसकी चमक सब कुछ आपको बता रहा है कि इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है। तो आप इसको बनाएं अपने लिए, अपने प्यारों के लिए। मुझे फीडबैक दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपका और मेरा ताल्लुक आपस में जुड़ा रहे नेक्स्ट वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।